Good morning students. In this lecture we are going to discuss class 9th chapter 9th in-text question number 4 जो कि पेज नंबर 126 पर है। ओके, क्वेश्चन क्या है? Law of conservation of moment का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है टू ऑब्जेक्ट ऑफ मास, हमारे लिए दो ऑब्जेक्ट दिए गए हैं जिस, जिनके मास कितना है 100 ग्राम एंड 200 ग्राम, और जो कि एक ही लाइन और एक ही वेलोसिटी से एक ही लाइन में आगे बढ़ते हैं, जिनकी एक की जो वेलोसिटी है वह 2 मीटर पर सेकंड है और दूसरे की 1 मीटर पर सेकंड है। ओके, वे टकराते हैं, they collide and after collision, जब वे टकराने के बाद जो फर्स्ट ऑब्जेक्ट है वह मूव कर जाता है 1.67 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की वेलोसिटी के साथ, और हमें फाइंड करनी है कि दूसरे की वेलोसिटी क्या होगी। तो सबसे पहले आप देखिए ये रहे ए, एक ही लाइन में है, तो जैसे ये तो एक यह है और एक ऑब्जेक्ट ये है, एक यहाँ पर है तो एक यहाँ पर है। ओके, ये दोनों ए, इसकी स्पीड एक की दी है ज़्यादा है, एक की कम है, तो यह एक यहाँ पर टकराने के बाद यह एक की स्पीड और बढ़ जाएगी। तो हमारे लिए एक ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट फर्स्ट, और यहाँ पर लेंगे हम यदि ऑब्जेक्ट सेकेंड, तो अब ऑब्जेक्ट फर्स्ट का हमारे लिए मास दिया गया है तो हम उसको लिखेंगे M one is equal to hundred gram. अब हम पिछली वीडियो में जो इसका थर्ड क्वेश्चन था उसमें हम कर, बता चुके हैं कि जब भी लॉ और law of conservation of moment का क्वेश्चन होता है तो उसमें मास किलोग्राम में लेते हैं, तो इसको किलोग्राम में चेंज करने के लिए हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो हमने थाउजेंड से डिवाइड किया तो यहाँ क्या आ जाएगा point one gram, point one kilogram. और एम टू हमारे लिए दिया गया है कितना, एम टू कितना दिया गया है, टू हंड्रेड ग्राम, तो इसके लिए यह आ जाएगा पॉइंट टू किलोग्राम। ओके, इसको भी चेंज कर लेंगे। अब हमारे लिए वेलोसिटी दी गई है कि respectively they collide after collision the first object moves, first object की वेलोसिटी दी गई है तो इसको हम लिखेंगे क्या, U one is equal to two, two metre per second. Okay, क्योंकि यह इनिशियल वेलोसिटी है, यहाँ दी गई initial velocity 2 metre per second और इनिशियल यू टू कितनी है इसकी 1 metre per second square, 1 metre per second. अब फाइनल वेलोसिटी इसकी टकराने के बाद कितनी हो गई 1.67 मीटर पर सेकेंड, और इसकी फाइनल वेलोसिटी वी टू हमारे लिए क्या करना है, फाइंड करना है। तो अब हम लॉ ऑफ कंजर्वेशन का लगाएंगे कि by the law of conservation of momentum. अब हम इससे सॉल्व करेंगे इसको। ओके, तो क्या, क्या होता है इसका formula, M one V one plus M two V two, M one V one plus M two U two.
U one, M one U one plus M two U two, M one V one plus M two V two, ये होता है इसका फॉर्मूला। अब हम इसमें वैल्यू पुट कर देंगे। एम वन की वैल्यू क्या है, zero point one gram, zero point one kilogram, तो जीरो पॉइंट वन बस लिखेंगे। ओके, और यहाँ पर इंटू लगाएंगे, एम यू वन की वैल्यू कितना, कितनी है, टू, प्लस एम टू की value point two and U two की वैल्यू कितनी है, यू टू की value one is equal to M one की वैल्यू क्या है, zero point one, V one की वैल्यू कितनी है, वी वन की value one point six into one point six seven, यहाँ पर आ जाएगा प्लस, फिर एम टू की वैल्यू आ जाएगी zero point two into V two की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ये हमने पुट कर दिया। अब हम इसमें इंटू करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट वन का जब इंटू हम टू में करेंगे तो ये हो जाएगा क्या, zero point two, okay, point two हो जाएगा प्लस, अब ज़ीरो पॉइंट टू की वैल्यू इंटू वन में करेंगे तो ये भी ज़ीरो पॉइंट टू हो जाएगा इज इक्वल टू, अब हम वन ज़ीरो पॉइंट वन का हम जब इसमें इंटू करेंगे तो इसका हम जब पॉइंट को हटाएंगे तो यह हो जाएगा वन अपॉन टेन। ओके, जब वन एक और मतलब नीचे एक और ज़ीरो हो जाएगा तो यह एक और सरक मतलब खिसक जाएगा इस साइड, तो यह कितना हो जाएगा, यहाँ पर हटाएंगे तो यह आ जाएगा क्या, वन अपॉन टेन। और जब एक नीचे एक जीरो रहेगा तो यह दशमलव इस तरफ सरक जाएगा तो zero point one six seven, okay, plus zero point two V two यह आ जाएगा। अब ज़ीरो पॉइंट फोर हो जाएगा, यहाँ पर इस तरफ इसको ट्रांसफ़र करेंगे तो यह आ जाएगा minus zero point one six seven plus zero point two V two. इसको हम क्या लिख सकते हैं, zero point four zero zero minus, क्योंकि लास्ट में जीरो हम लगा सकते हैं तो फोर के बाद जीरो लगा दिया, one point six seven, zero point one six seven, okay, and is equal to zero point two V two. अब हमें जब इसमें से हम माइनस करेंगे तो हम माइनस करके देख लेते हैं तो कितना आ जाएगा, ten minus seven three, nine minus six three and या थ्री माइनस वन टू, यहाँ जाएगा point two three six is equal to point two V two. यहाँ तो वी टू की वैल्यू आ जाएगी कितनी, point two three six upon point two. अब हम जब ये वाला पॉइंट ये हटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा थाउजेंड नीचे, क्योंकि ती-, तीन है दशमलव के बाद तीन डिजिट हैं, और यहाँ पर आ जाएगा टेन। तो अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो इसको सॉल्व करके आप आंसर कितना आएगा, इसको सॉल्व करने पर आएगा zero point four four. Okay, अ, इसका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट टू, जब का डिवाइड करेंगे हम टू से, टू थाउजेंड से, तो आएगा पॉइंट वन सिक्स फाइव, यह इसका आंसर हो जाएगा। Okay, thanks for watching.